नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका फिर से स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Indian Economy Ramesh Singh series चल रहा था, चैप्टर 19 का फाइनल पार्ट वीडियो है ये। पिछले वीडियो में हमने इंडियाज फॉरेस्ट के बारे में बताया, एग्रीकल्चरल रेजिड्यू बर्निंग के बारे में बताया। देखिए ये जो लास्ट वीडियो था ना, इसमें काफ़ी डाटा था जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में वेरी इंपॉर्टेंट है। आई होप आपने नोट्स बना लिए होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लाइमेट रिस्क इंश्योरेंस के बारे में, फ्यूचर आउटलुक क्या रहना चाहिए उसके बारे में, और डेवलपमेंट विद विजडम, ये तीनों टॉपिक्स के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। एंड ये वीडियो हम शुरुआत करेंगे जहां से हमने बंद किया था पिछले वीडियो में। पिछले वीडियो में मैंने एग्रीकल्चर रेजिड्यू बर्निंग के बारे में तो बताया, उसके बारे में काफ़ी डाटास भी बताया, पर ये रोकने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है, क्या-क्या सजेशंस है गवर्नमेंट की तरफ से या कोई टेक्नोलॉजी की तरफ से क्या-क्या है, वो हम डिस्कस करेंगे। तो आगे जाने से पहले वही बात है, लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा दोस्तों। चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर दीजिएगा हमें सपोर्ट करने के लिए। अगर हमारे काम पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लग रहा है तो हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। शुरुआत करते हैं दोस्तों, agricultural residue burning, suggestions to check residue burning. देखिए ये जो stubble burning होता है, मैंने आपको बताया था इससे काफी सारे एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स होता है। अब इसको रोकने के लिए क्या किया जा सकता है, कुछ सजेशंस दिया हुआ है which came from the studies to address crop residue burning and check air pollution. काफी सारे स्टडीज हुआ था कैसे इसको रोका जा सकता है। ये क्रॉप रेसिड्यू को किस-, किसी ना किसी तरफ से मैनेज तो करना ही पड़ेगा ना दोस्तों। देखिए फार्मर्स के पास सबसे ईजी तरीका है उसको जलाने का, ताकि वो जल्दी अगला क्रॉप जो है कल्टीवेट कर सकता है। अब कुछ स्टडीज हुआ था इसके बारे में कैसे इसको रोका जा सकता है। देखिए, promoting the practice of conservation of agriculture with low lignocellulosic crop residues. देखिए ये एक तो एक तरीका है, ऐसे क्रॉप्स आप ज्यादा कल्टीवेट करो जो लो फाइबर कंटेंट का है, जैसे राइस है, वीट है, माइज है, एक्सेट्रा। इसकी जो क्रॉप रेसिड्यू है ना वो कम होता है और वो जलाने से उतना प्रॉब्लम नहीं होता है जितना दूसरे क्रॉप्स में होता है। जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था शुगर केन के बारे में। आप देखिए शुगर केन की जो रेसिड्यू है वो जलाने से सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होता है, क्योंकि पीएम 2.5 जो है उसका एमिशन ज्यादा होता है ये शुगर केन वगैरह में से। तो ऐसा जो लो फाइबर कंटेंट वाला क्रॉप्स यूज करने से प्रॉब्लम थोड़ा सा कम हो सकता है। और देखिए agricultural machineries can help farmers to sow the seeds of the next crop without any problem associated with residues of previous crops. देखिए फार्मर्स के पास सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, एक हार्वेस्टिंग हो जाएगा, उसका पूरा जो वेस्ट मटेरियल है, रेसिड्यू है, वो बच जाएगा। अब इसको कैसे ना कैसे हटाना है, तो फार्मर्स क्या करते हैं, जलाता है। अब देखिए ऐसे कुछ मशीनरीज है जो फार्मर्स को हेल्प करता है उन रेसिड्यूज को बिना हटा के भी कल्टीवेट कर सकता है।
आप थोड़ा सा डाउट में आ गया होगा, उसके लिए मैं आपको एक थर्ड पार्टी वेबसाइट में लेकर जाना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों, यह है डाउन टू अर्थ वाला वेबसाइट। ये बहुत इंपॉर्टेंट वेबसाइट है यूपीएससी एस्पिरेंट्स के लिए, क्योंकि देखिए इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे आर्टिकल्स आते हैं जो एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट होता है, वो हम आपके साथ डिस्कस करते ही है, वो अलग बात है। अब देखिए इसमें 2019 में एक आर्टिकल आया था, stubble burning a problem for the environment, agriculture and humans. आप देखिए ये stubble burning के बारे में है जो हम डिस्कस कर रहे थे, stubble burning को रोकने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है। तो मैंने आपको ये बोला कुछ टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करके फार्मर्स ये stubble burning का प्रॉब्लम को दूर कर सकता है। देखिए दोस्तों इसमें क्या लिखा है, Solutions to the burning problem. In 2014, Union government released the National Policy for Management of Crop Residue. Since then, crop residue management has helped make the soil more fertile, thereby resulting in savings of 2000 rupees per hectare from the farmer's manual cost. मैंने आपको बोला था ना, stubble burning करने से एक तो एनवायरनमेंट प्रॉब्लम है, उसके साथ साथ सोइल की जो फर्टिलिटी है वो भी कम हो जाता है। तो किसी भी तरह आप देखोगे ना, ये stubble burning है हमारे लिए सही नहीं है, हमारे जैसे एग्रो इकोनॉमी के लिए बिल्कुल सही नहीं है। अब मैंने आपको टेक्नोलॉजी के बारे में बताया था, देखिए इसमें क्या लिखा है, Farmers can also manage crop residues effectively by employing agricultural machines like this is very important. आप 100% नोट बना दीजिएगा, ये आपके मेंस की पर्सपेक्टिव में भी इंपॉर्टेंट, इसलिए मैं ये डिस्कस कर रहा हूँ। देखिए हैप्पी सीडर करके एक टेक्नोलॉजी है, बेसिकली एक मशीन है, use for sowing of crop in standing stubble. Stubble रहने से भी आप अगले क्रॉप को सो कर सकते हो। कैसे? हैप्पी सीडर से। आप ये हैप्पी सीडर कैसे काम करते हैं वो सब मैं इधर बता नहीं रहा हूँ, वैसे मुझे भी इतना आइडिया नहीं है, इतना डीप जाने की जरूरत नहीं है। बस आप ये जान लीजिए स्टैंडिंग स्टबल में भी आप क्रॉप, क्रॉप को सो कर सकते हो हैप्पी सीडर से। और एक है रोटावेटर, देखिए use for land preparation and incorporation of crop stubble in the soil, ये भी वही काम करेगा, लैंड प्रिपेयर कर सकता है स्टबल रहने से भी। Zero till seed drill use for land preparation directly sowing of seeds in the previous crop stubble. तो बेसिकली जितने भी टेक्नोलॉजीज के बारे में मैं बता रहा हूं, ये सब स्टबल के साथ साथ अगले क्रॉप को कैसे कल्टीवेट किया जा सकता है ये बता रहा है। अब देखिए baler use of collection of straw and making bales of the paddy stubble, paddy straw chopper है, cutting of paddy stubble for easily mixing with soil. ऐसे पैडी को हार्वेस्ट करेगा, वो जो स्टबल है सोइल के साथ ईजिली मिक्स हो जाएगा। रीपर बाइंडर है, use for harvesting paddy stubble and making into bundles. ये तो आपने देखा ही होगा रीपर बाइंडर, मतलब पैडी जब हार्वेस्ट करते हैं उसको एक एक बंडल में ऐसे छोड़ दिया जाएगा, मतलब ऑटोमेटिकली वो बंडल बन जाएगा। जो लोग मिलके करते थे ना वो काम मशीन करके दे देगा, ठीक है। तो ये सब टेक्नोलॉजीज है, ठीक है। अब हम इधर पहुंचते हैं। देखिए मैंने आपको क्या बोला था, agricultural machineries can help farmers to sow the seeds. तो क्या क्या मशीनरीज आपको पता चल गया ना, तो ये है। अब देखिए this can improve और sustain the productivity of the crop land in the long term as in situ management. देखिए ये क्रॉप लैंड की प्रोडक्टिविटी लॉन्ग टर्म में इंप्रूव कर सकता है और ये stubble burning वगैरह की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये लिखा है इन सिटू मैनेजमेंट। अब ये इन सिटू का मतलब क्या है मैं आपको बता देता हूँ। काफ़ी बार ये इन सिटू इन सिटू आपने देखा होगा कई किताबों में। देखिए दोस्तों इन सिटू मतलब होता है वही के वही काम करना। फॉर एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा मैं। मान लीजिए मैं एक एयरक्राफ्ट टेक्नीशियन हूँ, अब मान लीजिए एयरक्राफ्ट का कोई इक्विपमेंट खराब हो गया तो नॉर्मली क्या करते हैं, वो इक्विपमेंट निकाल के कोई वर्कशॉप में लेके जाता है, उधर ही ठीक करा के वापस एयरक्राफ्ट में फिट करते हैं। अगर मैं ये काम एयरक्राफ्ट के अंदर बैठे बैठे ही कर सकता हूँ तो इसको बोलते हैं इन सिटू, मतलब उधरी जहां वो इक्विपमेंट है उधर ही करना। अब समझ गए ना, इन सिटू मैनेजमेंट मतलब वहीं के वहीं क्रॉप प्लांट जहां है वहीं ये सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। Apart from this there are other options to utilise the crop residues ex situ from the crop plant. Ex situ मतलब उसे दूर कहीं और ले जाके ये स्टबल को मैनेज करने वाला टेक्नोलॉजी भी है, ये बोला जा रहा है। मतलब उधर ही मैनेज कर सकते हैं, उधर से बाहर ले जाकर भी कर सकते हैं काम, मतलब ये स्टबल को कैसे भी करके ट्रीट कर सकता है। Creating markets for crop residues and mandating nearby thermal power plants to undertake coal firing with the coal, ये भी तो कर सकता है। आपको पता है कोल फायरिंग के बारे में, जो थर्मल पावर प्लांट्स में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए यूज करते हैं। अब ये कोल के साथ इसको भी जला दो भाई, है कि नहीं। इसके लिए हर एक पैडी फील्ड से या जो लैंड है उधर से उन्हें इकट्ठा करके लेके जाना पड़ेगा कोई नियर बाई थर्मल प्लांट में, फिर कोल के साथ जला दो, ये एक ऑप्शन है। Promoting infrastructure for setting up biomass depots for storage of bale crop residues in areas that are shown high fire incidents. ये बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करे, कोई बिल्डिंग्स डेवलप करो ताकि ये पूरे बायोमास को स्टोर कर सकता है। जहां ये फायर रेजिडेंस वगैरह का प्रॉब्लम है ना, देखिए स्टबल ऐसे रहने से फायर भी हो सकता है क्योंकि ये एकदम ड्राई रहता है और धूप भी रहता है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने की बात किया जा रहा है, कोई डिपो क्रिएट करके उधर जमा कर लो। और क्या बोल रहा है, providing special loans for financing farm equipment and working capital for private sector. एक तो दे-, देखिए दोस्तों, टेक्नोलॉजी की बात हो रही है, लोन्स प्रोवाइड करो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वाला इक्विपमेंट वगैरह लेके आने के लिए, ताकि ये स्टबल को कैसे भी करके ट्रीट कर सकता है। जैसे मैंने टेक्नोलॉजीज की बात की थी ना, ये टेक्नोलॉजीज वगैरह के लिए अलग-अलग इक्विपमेंट चाहिए ना, तो ये इक्विपमेंट खरीदने के लिए स्पेशल लोन्स वगैरह प्रोवाइड करो। Promoting use of crop residue based biochar briquettes in local industries, brick kiln and hotel dhaba as an alternate fuel. अब ये क्या है, this is important. Biochar briquettes मतलब एक टाइप का ऑल्टरनेट फ्यूल है। ब्रिकेट्स मतलब क्या होता है, आग जलाने के लिए आप जो फ्यूल यूज करते हो ना उसको ब्रिकेट बोलते हैं। बायोचार ब्रिकेट मतलब क्रॉप रेसिड्यू से बनाने वाला ब्रिकेट, मतलब ये जो स्टबल है ना दोस्तों, इससे ब्रिकेट्स बनाते हैं, इसको बायोचार ब्रिकेट्स बोलते हैं। मैं आपको एक फोटो दिखा देता हूँ, ये आप देख रहे हो ना, ये एक्चुअली क्रॉप रेसिड्यू है, इसे इस तरह का ब्रिकेट्स बनाते हैं छोटे-छोटे ब्लॉक्स में। और भी फोटो दिखा देता हूँ, देखिए, ये देखिए, इसको इसी तरह जला सकते हो। तो समझ गए ना, तो ये है बायोचार ब्रिकेट्स। तो promoting use of crop residue based biochar briquettes, तो क्रॉप रेसिड्यू से इस तरह की बायोचार ब्रिकेट्स बनाओ और वो लोकल इंडस्ट्रीज को दे दो, आप होटल्स को दे दो, ढाबा का दे दो, for using as an alternate fuel.
अब देखिए, promoting pollution control as a parameter for deciding incentives and allocation to states and union territories. देखिए, अगर कोई स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज को कुछ ना कुछ इंसेंटिव देना चाहता है, उसके लिए एक पैरामीटर बनाओ, आपको पोल्यूशन को कंट्रोल करना पड़ेगा। आप जितना ज्यादा पोल्यूशन को कंट्रोल करोगे या ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को कंट्रोल करोगे, उतना ज्यादा आपको इंसेंटिव मिल जाएगा। इस तरह की क्राइटेरिया बनाने की बात हो रही है, ठीक है। और देखिए government steps, we see government taking two categories of steps to check residue burning. Government भी बहुत कुछ कर रहा है इन स्टबल Burning को रोकने के लिए। क्या है देखिए, three legislative initiatives have been undertaken, namely NPMCR, ये क्या है, national policy for management of crop residue 2014 guidelines. इसमें भी काफी कुछ बताया है कि आप stubble burning मत करो, इसका एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स वगैरह है। एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ये तो हमेशा न्यूज में आता है, ये लोग एक ट्रिब्यूनल है इस तरह की केसेस को देखने के लिए। तो इन्होंने क्या किया, they prohibited agriculture residue burning in any part of NCT of Delhi. Delhi में जहां सबसे ज्यादा पोल्यूशन होता है, रिसेंटली दिल्ली को मोस्ट पोल्यूटेड सिटी भी डिक्लेयर किया था ना। तो देखिए एग्रीकल्चर रेसिड्यू Burning की वजह से जो पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश में होता है, दिल्ली बॉर्डर्स में, दिल्ली के पोल्यूशन में अफेक्ट होता है। तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने क्या बोला, इन्होंने प्रोहिबिट ही किया, नेशनल कैपिटल टेरिटरी के एरिया में कहीं भी एग्रीकल्चरल रेसिड्यू Burning नहीं होना चाहिए। And burning crop residue was made a crime under section 188 of the Indian Penal Code under the Air and Pollution Control Act of 1981। तो बेसिकली इसको एक क्राइम भी बना दिया। मैंने आपको पहले ही बताया था ना, शायद लास्ट वीडियो में बताया था कि ये stubble burning को एक पनिशेबल ऑफेंस बनाया था जो सेंटर ने जो फार्म्स लॉज लेके आया था ना इसमें। अब देखिए, तो ये सब गवर्नमेंट कर रहा है, लेजिस्लेटिव इनिशिएटिव्स ये सब है। गवर्नमेंट ने क्या किया, एक तो एग्रीकल्चर रेसिड्यू Burning को कंट्रोल करने के लिए काफ़ी सारे गाइडलाइंस निकाला। फिर एनजीटी ने ये बोला कि अगर आप stubble burning करोगे एनसीटी नेशनल कैपिटल टेरिटरी के आसपास तो पेनलाइज किया जाएगा। तो ये सारे गवर्नमेंट स्टेप्स है। फिर a subsidy based central sector scheme promotion of agriculture mechanisation for in situ management of crop residue in the states of Punjab, Haryana, Uttar Pradesh, NCT of Delhi launch for the period of 2018-20, which had visible impact on the incidence of crop residue burning. अब ये क्या है दोस्तों, इसका मतलब है वही दोस्तों मैंने जो बताया था ना, एग्रीकल्चर मैकेनाइजेशन, ऐसे मशीन्स का इस्तेमाल करो ताकि ये stubble burning रोक दिया जाए। और ये मशीन खरीदने के लिए आपको सब्सिडी दिया जाएगा। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम मतलब 100% सेंटर की तरफ से फंडिंग होगा। तो सेंटर सब्सिडी देगा इस तरह की एग्रीकल्चरल मैकेनाइजेशन के लिए, मतलब नए नए मशीन्स खरीदो। जो मैंने आपको 2-3 स्लाइड पहले बताया था ना, काफी सारे एक डाउन टू अर्थ वेबसाइट में आपको दिखाया था काफी सारे एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट्स वगैरह। तो इस टाइप का इक्विपमेंट्स खरीदने के लिए, मशीन्स खरीदने के लिए फार्मर्स को सब्सिडी प्रोवाइड किया जाएगा। वो स्कीम का नाम है promotion of agricultural mechanisation for in situ management of crop residue. In situ management क्या है मैंने आपको बता दिया, तो ये भी आप समझ गए होंगे। तो होप आप समझ गए होंगे एग्रीकल्चर रेसिड्यू Burning को रोकने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से क्या-क्या है एंड क्या-क्या प्रॉब्लम्स है एंड क्या-क्या टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, राइट।
तो दोस्तों that's the end of it. अभी के लिए वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ। अगले वीडियो में हम क्लाइमेट रिस्क इंश्योरेंस के बारे में, फ्यूचर आउटलुक के बारे में डिस्कस करेंगे, जिससे हम चैप्टर 19 को कंप्लीट करेंगे। So thank you for watching, bye bye, have a nice day.